खुद को गंगापुत्र कहने वाले, छप्पन इंच का सीना बताने वाले वाराणसी के सांसद narendra modi की जीत का अंतर इस बार बहुत ज्यादा घट गया। आखिर ऐसा क्या हुआ कि प्रधानमंत्री narendra modi जब वाराणसी से तीसरी बार चुनाव लड़े तो उनको वो वोट मार्जिन नहीं मिला जो 2014 में मिला, जो 2019 में मिला। 2019 के चुनाव में प्रधानमंत्री narendra modi 4,77,000 से ज्यादा वोटों से वाराणसी में चुनाव जीते, लेकिन 2024 के चुनाव में यह आंकड़ा घटकर 1,52,000 पर पहुंच गया। और narendra modi अपनी ही पार्टी के सांसदों में 240 सांसदों वाली बीजेपी में 116वें नंबर पर पहुंच गए। यानी कि narendra modi से पहले 115 सांसद बीजेपी के वो हैं जिनकी जीत का मार्जिन narendra modi से बहुत ज्यादा है। इसमें तमाम नाम हैं। 8,21,000 वोटों से जीतने वाले शिवराज सिंह चौहान, अनुराग सिंह ठाकुर, अमित शाह, फहरिस्त बहुत लंबी है जिसमें तेजस्वी सूर्या का नाम है, जयपुर की सांसद मंजू शर्मा का नाम है, नोएडा के सांसद महेश शर्मा का नाम है और ऐसे ही नाम तकरीबन 115 हैं। इन 115 लोगों के बाद 116वें नंबर पर प्रधानमंत्री narendra modi का नाम आता है। दोस्तों, सिर्फ ऐसा नहीं है कि narendra modi अपनी ही पार्टी में हार गए हैं, बल्कि narendra modi विपक्ष के तमाम नेताओं में भी वोट शेयर के मामले में बहुत ज्यादा पीछे रह गए हैं। अगर बात विपक्ष के नेताओं की करें तो narendra modi राहुल गांधी से बहुत पीछे हैं। राहुल गांधी अमेठी में 3,90,000 वोट से जीते, मैनपुरी में डिंपल यादव 2,21,000 वोट से जीती, अखिलेश यादव कन्नौज में 1,70,000 वोटों के मार्जिन से चुनाव जीतते हैं, धर्मेंद्र यादव बड़े मार्जिन से चुनाव जीतते हैं, लेकिन narendra modi इस फहरिस्त में भी बहुत पीछे खड़े नजर आते हैं। आखिर ऐसा क्या हुआ? सनातन की बात करने वाले, हिंदू राष्ट्र की बात करने वाले, वाराणसी की गलियों में घूम घूम कर प्रचार प्रसार और अपने प्रचार चुनावी अभियान का आगाज करने वाले narendra modi, रोड शो करने वाले narendra modi, दंडवत प्रणाम करने वाले narendra modi आखिर वोट शेयर के मामले में इतने पीछे क्यों रह गए? दोस्तों, अभी तक जो आंकड़े आपने सुने ये आपको हैरान कर रहे होंगे, लेकिन अब एक और आंकड़ा जो आपको बताऊंगा वो आपको और भी ज्यादा चौंका देगा। narendra modi हमेशा रिकॉर्ड्स की बात करते रहे हैं। वो हमेशा कहते रहे कि उनसे पहले आज तक किसी प्रधानमंत्री ने ऐसा नहीं किया, आज तक किसी प्रधानमंत्री ने यह कीर्तिमान नहीं रचा। तो narendra modi के नाम के साथ एक और कीर्तिमान जुड़ गया है और वो कीर्तिमान है कि narendra modi भारत के अब तक के सभी प्रधानमंत्रियों में सबसे कम मार्जिन से चुनाव जीतने वाले पहले प्रधानमंत्री बन गए हैं। अगर बात वोट परसेंटेज की करेंगे, वोट मार्जिन की करेंगे, तो राजीव गांधी बहुत ऊपर नजर आते हैं। उन्नीस सौ चौरानवे के चुनाव में राजीव गांधी 72% वोट शेयर्स के साथ चुनाव जीते थे और narendra modi की जो जीत का अंतर इस बार रहा है वो तकरीबन तेरह फीसदी का है। यानी आप समझ सकते हैं कि चुनाव जीतने में narendra modi का वोट शेयर कितना घटा है, क्योंकि 2019 के चुनाव में narendra modi तकरीबन बयालीस फीसदी के मार्जिन से चुनाव जीते थे और 2024 के चुनाव में वो तेरह फीसदी के मार्जिन से चुनाव जीतते हैं। अब चलिए इसमें एक आंकड़ा और जोड़ देते हैं। वो आंकड़ा ये है कि narendra modi को वाराणसी में जो वोट मिले, वाराणसी में हर विधानसभा सीट पर भारतीय जनता पार्टी और narendra modi का वोट घटा है। तो क्या अखिलेश यादव और राहुल गांधी की घेराबंदी में narendra modi और भारतीय जनता पार्टी Uttar Pradesh में बुरी तरीके से फंस गए? क्या narendra modi, अमित शाह, जेपी नड्डा, तमाम भारतीय जनता पार्टी के बड़े-बड़े नेता अखिलेश यादव और राहुल गांधी की रणनीति की कोई काट नहीं निकाल पाए? क्या narendra modi के लिए वाराणसी में प्रचार करने वाली भारतीय जनता पार्टी की शतकवीर सेना जो गलियों-गलियों में घूम रही थी, वो इतने भी वोट का जुगाड़ नहीं कर पाई? दोस्तों, इन सब के बीच, इन तमाम आंकड़ों के बीच हैरान तो ये बात भी करती है कि जिस दिन यानी 4 जून को जब मतगणना हो रही थी तो narendra modi काउंटिंग के शुरुआती दौर में कई राउंड में अजय राय से पीछे भी रहे। यानी वाराणसी में इस बार narendra modi को कांटे का मुकाबला देखना पड़ा। हालांकि कांटे का मुकाबला इस बार सरकार चलाने में भी होगा, क्योंकि narendra modi ने 2014 से लेकर 2024 तक इन 10 सालों में एक ऐसी सरकार चलाई है जिसने कभी किसी की कोई बात नहीं सुनी, यानी कभी किसी गठबंधन के सहयोगी दल का कोई दबाव, कोई प्रेशर नहीं माना, ना सुना। लेकिन इस बार प्रेशर देने के लिए दो लोग narendra modi के बाईं तरफ और दाईं तरफ आ चुके हैं। एक हैं दक्षिण से आने वाले चंद्रबाबू नायडू और दूसरे हैं बिहार की धरती से आने वाले नीतीश कुमार। इन दोनों के दबाव में narendra modi कौन-कौन से फैसले ले पाएंगे और कौन-कौन से फैसलों पर narendra modi बैक गियर लगाएंगे, ये भी आने वाला वक्त तय करेगा। और आने वाला वक्त ये भी तय करेगा कि अब देश में जब इतने लंबे वक्त के बाद गठबंधन की सरकार लौटी है और narendra modi को एक गठबंधन की सरकार चलानी है, तो ये एक्सपीरियंस, ये तजुर्बा narendra modi के लिए कैसा रहने वाला है। दोस्तों, ये खबर आप मेरे साथ ulta chasma uc पर देख रहे हैं। चैनल को शेयर और सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। नमस्कार।